हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ शाश्वत और आप देख रहे हैं ओम्ट्रिक्स यूटूब चैनल दोस्तों लेकर के आ चुका हूँ यूपी बोल्ड परिश्या 2019 के लिए एक और बहुत बड़ी खबर दोस्तों ये खबर आज ही आई हुई है अगर आप ये खबर देखना चाहते हैं तो आपको एक डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा हमारी वेबसाइट का आप जाकर के देख सकते हैं ये पूरी खबर ये पूरी खबर निकली है दैनिक जागरण के 24 नमबर के पेज में दसवा नमबर पेज का था आप देख भी सकते हो अगर आपके पास 12 बंगी क आता है तो पेपर ठीक है तो पूरी खबर जानी है अच्छे से क्या हुआ है यूपी बोल्ट परिक्षा 2019 के लिए एक नया बदलाव आया है अब जानते हैं पूरी खबर के बारे में और अगर आप नया है चैनल पर और ये वाला वीडियो देख रहे हैं तो नीचे दिए क लाल वाले बटन से चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों और बेल आइकन जरूर दबा लीजिए ला क्योंकि हमारे चैनल पर 10 और 12 की तैयारिया होती है बोल्ट परिक्षा 2019 के लिए तो चलिए जानते हैं खबर ये परिक्षकों से ऑनलाइन अंग द खास होने वाला है जानते हैं क्या खास होने वाला है तो पड़ते हैं पूरी खबर राज ब्यूरो प्रियाग राज यूपी बोल्ट परिक्षा हाई स्कूल वा इंटरमीडियत की प्रायोगिक परिक्षाओं में खाना पूरी पर पूरी तरह से विराम लगाने की तैयारी म बोल्ड हर कालेज तक परिक्षकों को जाने के लिए पहले ही निर्देश दे चुका है इस बार अंक भी आनलाइन मंगवाने का मन्थन चल लहा है क्या आप जानते हो कि आप इस बार प्रैक्टिकल दोगे तो अगर ये निर्णा एकदम ले लिया गया कि अब आपको घाटा हो सकता है अपने अंकों में ुट्छा निदेशञ माधमिक सहित शासन की सहमती बनी तो इसे अमल में लाया जाएगा यानि पूरी सब की टीम की सहमति बनी तो यहां पर ये जल्दी से जल्दी इस बात पर अमल कर लिया जाएगा हाइश्कूल हाई स्कूल के प्रधानाचारे पहले से ही आनलाइन अंक भेज रहे हैं हाई स्कूल के जो प्रधानाचारे होते हैं वो आनलाइन अंक भेजते हैं इंटर में अभी भेजने अभी अंक भेजने की विवस्ता बदलने के आसार है इंटर वालों के लिए थोड़ा changes लाने के आसार है बोल्ट परिक्षा मुख्याले प्रदेश के सभी 18 मंडलों में हाइ स्कूल वा इंटर की प्रायोगिक परिक्षाओं का कारिक्रम जारी हो चुका है इस बार भी इम्तिहान दो चर्णों में हो रहा है परिक्षाओं 15 से 31 दिसंबर और 30 दिसंबर से 13 जनवरी तक 2019 तक होना है यह कौन सी प्री बोल्ट परिक्षा की बात नहां पर हो रही है बोल्ट सचिफ परिक्षा कारिक्रम के साथ ही सामाने निर्देश भी चारी कर चुकी है इसमें इंटर के प्रियोगात्मक विशेयों में 50 फीसद अंग आंतरिक परिक्षक वा इतने ही अंग वाह परिक्षक को देने हैं वहीं हाई स्कूल में आंतरिक मुल्यांकन प्रोजेक्ट के अधार पर होगा क्या आपको यहाँ पर बात समझ में आई नहीं समझ में आई तो मैं समझाता हूँ यहाँ पर कहा गया है कि जो 50 फीसद अंग है वे आंतरिक परिक्षक देंगे जो आपके आते हैं आपसे कुछ कोशन पूछन हैं परिक्षक उसके 50 फीसद अंग मिलेंगे और जो 50% अंग रहेंगे वो आपको बाय परिक्षक को देने होंगे यानि कि बाय परिक्षक जो आपके स्कूल से बाहर से आता है परिक्षक ठीक है वो आपसे कुछ कोशन पुछेगा उसके आपको जवाब देने रहेंगे और अगर आप जवाब दे ले जाते हो तब आपको वो नमबर देगा, वहीं हाई स्कूल में आंतिर मूल ल्यांकन प्रोजेक्ट के अधार पर होता है, आप अपने कॉलेज में प्रोजेक्ट बना करके सम्मिट करते हो, उसके आपको नमबर दिये जाते हैं, ठीक है, ऐसा इंटर में बिलकुल नहीं होता है, इंटर में आपको परिक्षक आता है, वो आप से कुछ कोशन पूशता है, आप उन कोशनों के जवाब देते हो, तो आपको वो नमबर देता है, अन्यथा पंदरा नमबर नहीं देता है, ठीक है, और आपको जो फाइल बना कर ले जाते हैं, उसके कॉलेज में पंदरा नमबर दे दिये जाते तो बस यही था एक बड़ा अपडेट की वो जो 15 नमबर आपको देने हैं वो भी आप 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 अपडेट करना है परिक्षकों से आप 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 वीडियो में इस खबर को अपने सबी दोस्तों तक फैला दो एकदम सब लोग को वीडियो शेर कर दो ताकि सभी लोग जान जाए कि इस बार क्या होने वाला है बोल परिक्षा में और अगर आप ये पोस्ट पढ़ना चाहते हो तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया जाओ सभी लोग पढ़ सकते हो तो तब तक के लिए दोस्तों टेक केर बाबाए एंड देखते रहे हमारे चैनल ओम्ट्रिक्स की वीडियो और सब्सक्राइब नाव ओम्ट्रिक्स यूट्व चैनल